हेलो एवरिवन नमस्कार दिस इस मंदीप और यो वाचिंग बूगल पॉलिवूड सुशान्त सिंग राजपूत अंकिता और संदीप की काफी अच्छी बॉंडिंग थी ये तिकडी एक दूसरे के बेहद क्लोज भी थी सुशान्त के इस कदर इस दुनिया को अलविदा कहने के कारण कई अनुमान लगाये जा रहे हैं दरसल आपको बता दें कि अंकिता के द्वारा सुशान्त के निधन के बाद कोई भी प्रतिक्रिया सोशल मेडिया पर सामने नहीं आई है तो संदीप लगातार सोशल मेडिया पर सुशान्त को याद करते हुए दिखाई दे रहे हैं आपको बता दें कि सुशान्त के इस कदम से संदीप पूरी तरह से तूट चुके हैं सुशान्थ के निधन के बाद अंकिता वे संदीप सुशान्थ के घर भी गये थे उनके परिवार से भी मिले थे वे कई एमोशनल भावनाएं वो एसास जो उन्हें सुशान्थ के घर जाकर महसूस हुए थे उन्हें संदीप ने सोशल मेडिया पर अपने फैंस के साथ शेयर किया था जिसमें वे बेहत दुखि प्रतीत हो रहे थे تो अब संदीप ने अिसरेग्राम अकाउंट से एक तस्वीर शेयर की हैं जिसमें तीनोञु मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं जिसमें तस्वीर्ग के साथ लिखा बीते दिनों के साथ मेरे दिमाग में भी एक ख्याल बार बार दस्तक दे रहा है काश ऐसा होता कि हम लोग थोड़ी और कोशिश करते सुशांत का ये कदम उठाने से उसे रोक सकते उसकी जान बचा सकते मुझे पता है जब से तुम लोग अलग हुए हो तुमने हमेशा सुशांत की सलामती और अच्छी सेहत की काम भगवान से की है तुमारा प्यार बिल्कुल प्योर था तुमने अभी तक अपने घर की नेम प्लेट से शुशांत का नाम नहीं हटाया मैं उन दिनों को याद करता हूँ जब हम तीनों एक फैमिली की तरह एकठे रहते थे इतनी सारी यादे बनाई थी इतने लम्हें जो ह का पानी गिरना स्पेशल मटन लोंग ड्राइव के लिए गोवा जाना पागलों की तरह होली खेलना बहुत सारे तुख और दुख के घडियां जो हमने एक साथ बिताई थी वो सेंसेटिव पल जो हम एक दूसरे के साथ गुजारते थे तुम हमेशा सुशांत की चहरे पर म प्यार सच्चा है मेरा दिल बार बार रोता है मैं बहुत दुखी हो रहा हूँ हम तीनों का वो ग्रुप वो तिकडी मैं फिर से वापिस चाहता हूँ क्या तुम्हें याद है वो माल पुडे कैसे मेरी मा की बनी मटनकडी सुशांत बच्चों की तरह मांगता था उसे वो बेहत पसंद थी मुझे पता है कि तुम उसे बचा सकती थी काश कि तुम दोनों की शादी हो जाती जैसा कि हमने सपने में सोचा था तुम उसकी गल्फरिन थी तुम उसकी वाइफ थी उसकी मा भी थी मैं उमीद करता हूँ तुम्हारे जैसी दोस मैं कभी नहीं इस तरह दिल से जुड़े जसबात संदीप ने इंस्टेग्राम पर शेयर किये तीनों की तस्वीर जिसमें वो होली के रंग में रंगे हुए नजर आ रहे हैं इतना इमोशनल मैसेज पढ़कर लोगों की आखों में पानी आ गया हर कोई सुशांत को याद कर रहा है क्योंक झाल झाल